आप सभी ईपीएफ मेंबर्स के लिए आज की ये नई वाली वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसा कि अगर आपका भी पीएफ कटता है और आपके पास एक यूएन अकाउंट नंबर है तो आज के समय में आपके यूएन अकाउंट से आपका आधार कार्ड लिंक होना कंपलसरी हो चुका है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप ईपीएफओ के द्वारा प्रोवाइड की जाने वाली मैक्सिमम सर्विसेज का लाभ नहीं उठा पाएंगे। और इसको लेकर के ईपीएफओ ने एक नया सर्कुलर जारी कर दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज के इस नए वीडियो में हम जानेंगे कि ईपीएफओ ने क्या नया सर्कुलर जारी किया है और इस सर्कुलर में आपके यूएन अकाउंट से आधार कार्ड को लिंक करने के लिए क्या कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सर्कुलर हमने ओपन किया है। यहाँ पे लिखा हुआ है कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, और यहाँ पे देख सकते हैं ये सर्कुलर जारी किया गया है 5/6/2024 को जारी किया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सब्जेक्ट में पहले ही बता दिया गया है mandatory Aadhaar seeding with UAN of EPF member for filing of ECR extension up to 30/6/2024। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपका अगर एम्प्लॉयर आपका आधार कार्ड लिंक नहीं है आपके यूएन पोर्टल से, और अगर आपका एम्प्लॉयर ईसीआर फाइल कर पा रहा है तो भैया वो जो लास्ट डेट है ईसीआर फाइल करने का अब 30/6/2024 है। अगर 30/6/2024 तक आपका आधार कार्ड आपके यूएन नंबर से लिंक नहीं हो पाता है तो हो सकता है कि आपका जो एम्प्लॉयर है वो ईसीआर फाइल नहीं कर पाएगा, यानी कि आपका जो कंट्रीब्यूशन जमा होता है वो जमा नहीं कर पाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ रेफरेंसेस भी दिए हुए हैं, और ये जो रेफरेंसेस है इससे पहले के जो सर्कुलर जारी किए गए थे वो सर्कुलर के बारे में बताया गया है, उनका रेफरेंस नंबर भी दिया हुआ है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये टोटल 2 पेजों का सर्कुलर है, आप देख सकते हैं इन दोनों पेजों में क्या कुछ बताया गया है वो हम जान लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बताया गया है कि दिनांक 18/4/2023 के सर्कुलर में पार्टिशियल मॉडिफिकेशन करते हुए सक्षम अथॉरिटी ने कुछ निश्चित क्षेत्रीय के इस्टेब्लिशमेंट अर्थात बीड़ी मेकिंग, बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शंस और वृक्षारोपण उद्योग, चाय, कॉफी, इलायची, काली मिर्च, जूट, रबड़, सिनकोना, काजू आदि और नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र जिसमें असम, अरुणाचल प्रदेश, मंगलुरु, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा राज्य शामिल हैं के संबंध में ईसीआर दाखिल करने के लिए आधार को अनिवार्य रूप से जोड़ने की अवधि को 30/6/2024 तक बढ़ा दिया गया है। अब इसके आगे भी बताया गया है कि यह छूट अंतिम बार दी जा रही है तथा इस संबंध में किसी भी अन्य रिक्वेस्ट पर विचार नहीं किया जाएगा।
और इसके अनुसार यहाँ भी बताया गया है कि सभी जोनल क्षेत्रीय कार्यालयों से अनुरोध है कि वे अधिक पेंडिंग केसेस वाले क्लस्टर में विशेष अभियान चलाकर शिविर लगाकर आधार को यूएएन से जोड़ने के लिए आवश्यक प्रयास करें। यानी कि यहाँ पे अब आपके इस काम के लिए आपके क्षेत्रीय कार्यालय के द्वारा भी कुछ शिविर चलाए जाएंगे, अभियान चलाए जाएंगे, जिसके माध्यम से आपका जो यूएन है वो जल्द से जल्द आधार कार्ड से लिंक हो सके। उसके बाद और भी बताया गया है कि निर्धारित तिथि अर्थात 30/6/2024 तक 100% आधार यूएन सीडिंग टारगेट प्राप्त करने के लिए व्यापक प्रचार प्रसार भी सुनिश्चित किया जा सकता है तथा प्रतिष्ठानों यानी कि एस्टेब्लिशमेंट को आवश्यक सहायता भी प्रदान की जा सकती है। इसे सर्वोच्च प्राथमिकता दी जानी चाहिए। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से ये एक सर्कुलर जारी किया गया है EPFO के द्वारा और इसमें बताया गया, भैया जोर दिया गया है कि अब इन लोगों को ये जो इंडस्ट्रीज में लोग काम करते हैं, इन इंडस्ट्रीज में काम करने वाले जो पर्सन है उनका अभी तक अगर यूएन से आधार कार्ड लिंक नहीं है तो भैया उनको लिंक करवा लेना है, अन्यथा हो सकता है कि उनका कंट्रीब्यूशन आगे से न जमा हो पाए। और चूंकि यहाँ पे बता भी दिया गया कि ये लास्ट बार इनको छूट दी जा रही है, इसके बाद से किसी छूट पे विचार नहीं किया जाएगा। तो अगर आप इन इंडस्ट्रीज से हैं, इन इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, तो आप अपने एम्प्लॉयर से कांटेक्ट करके अपना जो भी यूएन नंबर है उससे आधार कार्ड लिंक करवा लीजिए। और उसके बाद से अगर आपके जान पहचान में कोई व्यक्ति है इस टाइप के इंडस्ट्रीज में काम करते हैं तो भैया उन तक भी इस वीडियो को शेयर करके पहुंचा सकते हैं, जिससे कि उनको भी इसके बारे में जानकारी प्राप्त हो सकती है।